परेली थाना भोजीपुरा के महेशपूर शिवसिंग गाउं के कावणियां हर साल बड़े हरशोलास के साथ अपनी कावण यात्रा निकालते हैं जो सरकारी स्कूल की तरफ से निकलती हैं उसी रास्ते में एक मंदर भी पढ़ता है किन्तु कीचर की वजह से पिछली साल उनका निकलना मुश्किल हो गया था तो मुस्लिम समाज की सहमती के नुसार उनको दूसरे रास्ते से निकलने का मौका दे दिया गया था इस बार फिर कीचर और गंदा पानी भर गया है इस बार फिर मुस्लिम बाहुले इलाके से निकलने की योजना बना रहे थे तो मुस्लिम समाज ने इसका विरोध किया और कहा कि नई परमपरा नहीं पढ़ने देंगे जिसको लेकर वहें आईएमसी नेता डॉक्टर नफीस खान और जिलाधिक्ष नदीम खान के साथ कुछ ग्रामिड मुस्लिम समाज से संबंद थे एसपी ग्रामिड राजकुमार अग्रवाल सभी जुलाधिकारी दफ्तर पहुँचे और ये सहमती बनी के बड़े वाहनू जिसमें डीजे इत्यादी लगे हुए है आज मस्दा हिया है कि बोचिपुरा के महशपुरा है पाके लोग कल मलाना सुप्किर रदाखन से मिले थे नदीम खान ने सिलसले में एसपी आरे साब से बाचीत करी थी एसपी आरे साब और आज एडीमी दोनों मिलके दोनों पक्षों के बीच एक समझावता कराना चाहते हैं दूसरा पर कावल याता निखाना चाहता है अपना जो उसका प्रंपरा गत रूट है उससे हटके वो दूसरे रास्ते जाना चाहता है तो इन लोगों ने उसका विरोध किया तो इस पे एस पी आरे साब से बात की गई उन्होंने आज मिटिंग रखी है एडीमी सामने और एस पी आरे सामने और हमें उमीद है कि दोनों पक्षाज होंगे और अच्छा तक कोई रास्ता निकाल लिया जाएगा हमेशा अपने परदेश, अपने मुल्क, अपने शहर में अपने उमान खाइम करने में सर्वे सर्वा रहती है जहां जोगी नवाइदा का मसला हो या कोई मतला हो हमारे नदीम का के निकाट में मैं खुछ भी मौजूद रहा है देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर